प्यारे कीजे, बोलोशी अभीषेक कुमार प्यारे कीजे प्यारे कीजे, अभीषेक कुमार प्यारे कीजे, अक्षाई कुमार प्यारे कीजे धरेक वैश्णों पोत्पतानु स्थान लैलिये सान्ती थी वचनामरत चालू थाई छे, एना पेला आपने बदी सान्ती बदू जडवाई जावी जुई यारे इनल थे वैश्णों अभी होता है, मुद दोस्टिह के एलाओा है, ए्यारे कीजेदी है, इना झुईमार प्यारे कीजेदी हमुवाई लैलिये सान्ती दोस्टिह ज技 सिने अरे, एक्ट शग्यार्वाईं जाववाई ठर चा के चाहें, उजए उञए जाई e युईमा श्रीक्रश्नम् परमानंदम् दसलिलायुतं सदा सर्वभक्त समुद्धारे विश्पुरंतं प्रम्नम् नमामीरदे शेशे लीलाक्षिराब्दिशायनं लक्ष्मी सहस्त्र लीलावे सेव्यमानं कलानधिंग् चतुल विष्च, चतुल विष्च, चतुल विष्च त्रिविष्च था, शट्बिर विराज ते योशव, पंच धार दे मुल, अज्याना द्यंदकार प्रस्मन पटुता ख्यापना यत्त्रिलोक्यां, अग्नित्वम् मलनितम् ते कविभिरपी सदा वस्तुत क्रश्ण प्रादुर भूतो भवानित्यन भवनिगमा द्युक्त माने इर वेत्ति, त्वाम श्रीश्री वल्लबेमे निखल बुद्यना गोकुलेशं भजन्ते नमंत्रे न तंत्रे न चग्यान सिद्धव, न वैकुंठ बुद्धेश्ट वैकुंठ लोके, गतिर विट्थलेशे, मतिर विट्थलेशे, रतिर विट्थलेशे, सदावे मुमास्तु नमा मिनित्यम श्रमना दिनाथान, भजा मिनित्यम श्रमना दिनाथान, जपा मिनित्यम श्रमना दिनाथान, स्मरा मिनित्यम श्रमना दिनाथान श्री रमन प्रिय पउत्राय आचार कूल दीपकाय गीत संगीत सागराय श्रीद्वार केशाय नमुण सर्व प्रथम यसोदर्थ संग लाले श्री बाल कर्ष्न प्रभु श्री मदन मुण प्रभु ना चान कमलों मा साश्टांग दन्वित प्रणाम करी श्री श्री शुगोद्नी जी रस पानना सोड मा दिवसे ने यात्राना एक्विस मा दिवसे उपस्तित सर्वे प्रम भागिवान वैश्न उजनों आजे सेर गड मुका में आ रमनिय स्थलमा के जयां सश्ट निदी कल्यान राईजी गणों समय आगाम्मा विराज्या त्यां सुबोद्नी रिजी रस्पान करवानों लावो प्राप्त थियो एक खरकर आनननी वाद छे क्या एक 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 व्रजनी रशरूप भूमी मा एक एक स्थले निद्य भगवत गुणान वाद न अउसर प्राप्त थाई छे एथी विशेश सोभाग ये बिजु कोई न होई सक्या एमा पणा जे एका दशी वार्ता प्रसंग मा आपड़े जोई सक्किये छे के एका दशी ना सत्थसंग नू केटलू माहात निया खरीरी ते तो वैग्यानिक कारण बाजु मामू किया एतो ठीक छे गोण पक्स छे के पंदर दी उसे एक वार्पेट ना राम देवो ने उबदू दी तो गोण पक्स छे भी जानम बरे छे एना थी महात्मीन थी समझेवानू पण एका दशी एकले एक दिवस आपणे उपवास करिये जी के जे थी एका दश इंदरियो आपणी भगवत सन्मुकता केडवे पांच ग्याने इंदरी पांच कर्मे इंदरी अना ग्यार मुमन ए भगवत सन्मुक थाई एकला माटे आपणे एका दशी नोवरत करिये बिजाब दवरत आपणे निशेदी छे एकले जयन्ती अने एका दशी आपणे करिये के जे थी एका दश इंदरियो भगवान मा विन्योग थाई भगवत सन्मुकता प्राप्त थाई केमके आहार लेवा थी राजस उत्पन थाई अने पछी गणियो पादीवावे एवाच जुदी छे केका दशीन आपणे वदारे दबेडी जाता होई पना खरो अर्थ चे अवे तैनो अब्रण्स आपणे करिये के फराण पना फला हार चे खाली फलनो आहार करवान होई चे समय समय परिवर्तन आपणी सहन सकती आपणी सामर्थी गट्तू की वेटले परिवर्तन थाता जाए आवे तो एकादसी इम जमा उटना पाटिया होई नौर्मल दिवस करता है जोड़दार होई बेड़ ला मन था है मानास ने कना एकादसी करवी तो ब्रह्म राक्षस ना प्रसंग माहे सपस्ट चे के पेला भगवदी ने रोई का एकादसी नो सत्संग करीन आईवा राक्षस ने थायू के आतो वचन नो साचो चे के पोते मृत्यूना मुख मा सामे थी आई वोचे जरूरा कोई माहा पुरूष्ट एकले कहिऊ के हूं तने खाइस नहीं पण मने सत्संग नो फल आपी दे पेला भगवदी ये सत्संग नो फल देवानी ना पाड़ी खुबज विनईवा त्यारे एक तालनू सत्संग एक जे ताड़ी पाड़ी है ने बजन मा सत्संग मा किर्तन मा ये एक ताड़ी नू फल खाली आई पू अने ए योनी मा थी येनो उद्धार थाई गयो आपणे आने बहु लाइटली लहिए पन भगवद नाम मा जे काई क्रिया आपणी थाई छे शरीर थी वाणी थी एक केटकेटला यक्योनू फल एक ताड़ी मा आवी जाई जे जय गोश आपणे करिये छिए ए जय गोश थी उसुका में अग्र राखूं के जोड थी जय बोलो ए जय बोलवा थी प्रभूनी आपणा रदय उपर विजय थाई छे जे यात्रा करिये छिए आपणे ए फलनी अपेक्षा न थी आतो महात्मी जाणवानू छे के प्रभू अर्थे एक-एक डगलू चालो ने एक-एक डगलू सो-सो यग्यो बराबर छे दैराम भै भक्ति पोशन मा पन ए आग्या करे छे केट-केटला यग्यो ना फल उपर ए पग दिये छे भक्त तो एटलू महात्मी भग्वद पुणान वादनू भग्वद अर्थ थती बधी क्रियावनू ए महात्मी छे एटला माटे तो श्री पुर्षोतम चराणे जही श्रीक्रश्न वाद आखो लख्यो छे के ए जही बोलावाथी सुन थाए आतो एक नानामा समझवानू छे पण आपनी लोकिक व्रुत्तियो जे रदैमा चित्तमा हावी थे गई छे जही बोलावाथी एना उपर प्रभुनो विजही था भगवान नी रशरूप लिलावने आपने पंदर दिवस्ति मानिये ची एमा गईकाले दामो दर लिला आपने सारी रिते समझ्या पछी भगवत सुखार थे केम के गोकुल मा आटला उत्पातो थवाला गया ब्रहध्वन मा एटले चिंता थाई के विजहाज कोई सारा स्थड़े आपने सुन्दर स्थड़े जाए अने मंत्रना थाई अने ए आखुस थड़ बदलवानी जे वाद हती एपन भगवत सुखार थे राम अने क्रश्ण ना सुख अर्थे ज ए निर्णई लेवानों कोई ना स्वार्थ माटे ए निर्णई नतो लेवायो अने ए एवी सुन्दर पुष्प अने लतावो थी आच्छा दित फल फूल थी सम्रुद दित गास पसुओ माटे पन खुबज सम्रुद दी एवी सुन्दर भूमी जोई अने गोप बालको ने भगवान ने बदा हर्खाए गिया के आटली सुन्दर भूमी क्रिडा करवा माटे भगवद योग के भूमी एवीज रिते आपणी भावनाथी आपणे सौथी पेला नव घर बनाविये तो भगवद सुखारते एमा पेलू प्लानिंग गे करिये ठाक और जिनू कई रिते सेटिंग करूँ किमके प्रथम कर्तव व्यज आपणू एचे के भगवद प्रसंता साधवी अने सेवक माटे भगवान नी स्वामी नी प्रसंता थी विशेश बिजु कोई फल ना होई लोकिक मापण जोहिये ची आपणे क्या इनोकरी करता होई हावे साव थी जे मेन बोस होई कमपनी नो ए आपणा कार्य थी खुस होई ने ए आपणा उपर प्रसंन होई तो पचे बिजु काई मेडवानू एने बाकी रेतु न थी केम के मेन बोस हज प्रसंन न जी प्रसंता इना माटे मोटा मोटू फल जी तो एभी रीते भगवेज सुखार थे आ नेणई लईने भगवान नी प्रसंता आलोको ए प्राप्त करी एटले आपणी जे काई भागा भागी छेने हजी समझी ले जो के साधन बुद्धी थी सेवा कईरे राख्षो कईरे राख्षो तो साधन मा तो आपणी हमेशा टुका ची ये नरेवाना ची कोई दी आपणा साधन पुरा थावाना ना था ज्यांसुदी ए ना कराव एनी क्रपाथी बदु पूर्ण थासे बाकी तो अपूर्ण जरेसे बदु त्यासुदी के एटला माटे तो वैदिक कोई पण विधी के क्रिया थाए एटले छेले बोलाए के यस्यस्मृक्तिया चनामोक्तिया तपो यग्य क्रिया दिशु निवनम संपूर्ण ताम्याती सद्ध्यो वन्दे तम अच्चितम केमके आप अच्चित छो च्युती रहि नाम लिधा वगर कोई पण कार्रिय फूर्ण थाई सकेम नथी केमके अमारा मात दरेकमा च्विती आवी जाए कैंक कैंक खोट खामी कैंक उभीज होई पन जियांसुदी आप पूर्ण ना करो तियांसुदी ये पूर्ण थावानू नथी तो भगवत सुखार्तेज आपनी बदिगरिया चे आपनी सेवा चे शेव exist फ्रभुनी प्रसंता साधवी इज आपनो धर्म चे साधन बुद्धियावी जा ये आपनी प्रसंता साधता अपने थई गया जे अनूकुल अशय संकल्प प्रतिकुल विशर जणम जे आगिया करी के प्रभुने अनुकूल होई एवु करवानों संकल्प आपणामा होँजोए अने जे काई आपणी भक्ति मां सेवामा प्रतिकूल होई एनों त्याग करी देवानू आपणामा निष्चे होँजोए त्यारे ए शर्णा गती फाकी केवाई तो एज वाद आपणी सेवा मा नाना माना नी लईने मोटाम मोटी सेवा सुधी बद्धे द्रश्य मान थाएज केटले तो श्री गुशाईजी नू नाम कहिऊँ छे के स्वपित्रू प्रवर्तित पथ प्रचार सुविचार का श्री आचारी चर्ण द्वारा प्रवर्तित जे सुध प्रेम लक्षणा भक्ती मार्ग छे एनों प्रचार करवावारा एपण केम सुविचार पुर्वक आप ए सेवा नों जे विश्तार करयो एना थी आपणी जे गटर छाप लोकिक व्रुत्तियों हती ए सेवा कथानी गंगा मा भड़ी ने अलोकिक थे गई अने एज वात आपणे बसोबहन ना अनेक प्रसंगों मा जोई सक्किये चिये के केवी रित आपे लोकिक व्रुत्तियोंने सेवा मा विनियोग करावी ने अलोकिक थर दिवी तो मुख्यवस्तुचे प्रभुनी प्रसंगता एज अर्थया नेणी लेवानोक अने प्रभुने प्रसंगता थाई एटली सुन्दर ब्रंदावन नी भूमी जोई अने त्यां आप गवाल बालो बधा सुन्दर बनराजी मा यमना जीना तटे खेलवा जाता वाचड़ाओ चारवा जाता एक वकद स्री गुशाई जी आपके बार गाम पधार था जेजेना वचनाम्रत मा आप रसंग आपे आग्या करेल बार गाम पधार था था परदेश एटले ए समय मा आपे ए समय नुझे चलन पान्सो रुपिया जेऊ एक इरदर जी ने आथमा पेला लाल जी मोटा लाल जी ने आथमा सोईपू अने कहिए के जरूरी कार्यमा वापर जीओ आप परदेश पधार्या जे धोंधी है तो पक्खावा जी ए थोड़ा दिवस्धी एनो मूड वई गियो तो पक्खावाज सर्खू वाग्तु नहींने नवनित प्रियाजीन मजान आवती एटले नवनित प्रियाजी ये गिर्धर जीने आग्या करी क्या धोंदीनु पखावज डेम पड़ी गियुँज मजान थी आवती पेला जिवी सूंत अकलीप छे जानो अज़े धोंदीनी छोकरी ना लगे नहीं ता येने ये उपादी आती एटले एव इचार मा सर्कु एवु जेवु वागु जोई एवु वाग्तु नहीं गिर्धर जी ये गोकुलनाच जी साथे परामर्श करियो क्यमके गुशाई जी ने प्रियाग आती आने गुशाई जी जी ज्यारे सदेह गिरीकंद्रामा प्रवेश करियो त्यारे एमागिया करता गिया के वल्लब कहे सो करियो एटले गिर्धर जी ये कहुँ के आजे मारी पासे काका जी मने दैने गया छे द्रवी एहुँ दैदाउ पन पच्छी काका जी ने जवाब सुन देवो गोकुलनाच जी है कहिऊ के प्रभुनू सुख सच्चवाई छे आप देई दियो काका जी ने जवाब हुँ देई देई के भले वान दोने गुसाई जी पाछा पधर या त्यारे गिर्धर जी ने एह हिसाब विसे पूछिऊ त्यारे आपे गोकुलनाच जी ने बोलाविया गोकुलनाच जी है सव इस्तार बधी वाद करी के आवी रिते नवनित प्रिया जीनी आग गया थाई अने दादा ए आपे जे द्रवी आप्यू तु ए धोंदी ने आप्यू सुख जे थी प्रभुनों सुख सच्वाई रिया गुसाय जी आगया करी के खाली पानसो सुखा माई पा बिजू जेट लुआ तु बधू आपी देहू तु भगवच सुख सच्वाई थी विशेश बिजू आपने सुझों जोए तो जे काई आपनी क्रिया आपना विचार एह हमेशा भगवच सुखार थे जोवा जोई ये स्वार्थी ना होवा जोई जो साधन बुद्धी आवी गई लोकिक भाव आवी गियो तो ए स्वार्थ ने याँ जग्या मड़ी जासे सकामता ने जग्या मड़ी जासे जियां सुद्ध प्रेम होई याँ स्वार्थ ना होई के तुमारा माट अटलू कर तो हूँ तो जहूँ तने अटलू करूई तो वे पार जे प्रलाज जी भागवच जी माँ कहे छे के आपनू भजन करीने जे काईक आपनी पासे थी अपेक्सा राखे छे ए भगत ना थी ए तो वे पारी जे खणायम के कामे तो बहु गणेस जीना भगत मोटा बेदी मानता हूँ करे अमे तो आफलाणा माता जीना बहु मोटा भगत पड़ मनमा अशू आवे के भगत नाथी घराक छे के तमे अटलू दै दियोने हूँ अटलू करूं ए वे पार छे चोखो वे पार छे या भगतीनों छाटोई ना थी जारे सुद्ध प्रेमलक्षणा भक्ती तो निश्काम होई एमा स्वार्थ क्यारेई ना होई एमा तो भगवत सुखज महत्वनू छे बाकी बद्धु गोण छे या सुधी कदाच क्याई सिद्धांतने बाध हाव तो एपन छेताए जम नवरतनम आग्या करी छे अवे एवी क्या आचार्री एवी आग्या करे मने क्यो बाधनमवाहरीच छे या सेवाक्रतिर गुरुर आग्या बाधनमवारी छे के गुरु आग्या प्रमाणे सेवा करवी औने जो भग्वत क्रपा थी ए हरी जे सर्वना दुख हरता चे ए अनुभव जत्तावा लागे अने गुरु आग्या थी काई विप्रित आग्या करे तो आचारी चन कहे छे के तो पेला हरी नी आग्या पाडवी पण ज्यारे अनुभव थावा लागे त्यारे यहां सुधी तो गुरु आग्या अज प्रमान जा यहां आपड़े जो सिद्धु जम्पलावानी कोशिस करी है तो सोट सरकेट थाई जाए तो नियम पण क्याक बांध छोड़ प्रभुना सुख अर्थे थिया जेम तान सेंजी नी वारतामा आवे केमके राजसी गवई आता एटले मद्य पान अमल तो करे यही वगर मेण ना आवे और कोई फट काई राग भई आया तमे सनमुखावो चोने अमल करी ने एविडित नहीं आवान। एटले ना वगर आईवा पन एवु बेकार गायूने के स्रिनाज जिन भगास आवा मेंदा। ले गुसाई जी पुछू के सुँछे आजे केम आपने उबासी आवे छे कपोल मा आध फेरवी ने पूछू। ले शिनाज जी ये कईू के ओलान जाई ने क्यों के रोजनू काम करी ना आवे। एटले भगवत सुख मुख्याच। एवात हमेशा रदई मा कोत्री ने राखवा जेवी छे के पुष्टी मार्ग मा भगवत प्रसंताज सर्वो परी छे। तो एने साध्वा माटे एवा सुन्दर वन प्रदेश मा प्रंदावन मा पधार्या जेटला सकटो हता छकडावो हता एने अर्ध चंद्राकार करीने त्या रहवानू आखू बधाये आवास बनावियो। अने ए सुन्दर भूमी मा अनेक विद क्रीडा गोप बाल को साथे भगवान करता। एक दिवस श्री अमनाजीना तटे बधाव आचडावोने लईने प्रभू पधार्या ए जेटलाव आचडावो हता एने यमना पान कराविय। जल पिवडाविय। एमना दोश रूप एक असुर एनी वच्चे ए वाचडावोने रूप लईने खुशी गियो। भगवान उपर घात करवाना दुर विचार थी ए असुर त्यां दैत्ति आवी गियो। जेने वच्चा सुर कहेओ। केमके वच्चना भेशमा ए वच्च जेवोज थाईने एनी वच्चे गुशी गियो। प्रभूतो अंतर यामी छे। आजे आपड़े जोई सक्किये घणा वच्चा सुर एवा गुशी जाई। पण भगवान तो अंतर यामी छे। जेमकाल में किदून चोबाजी एवी कविता बनाए विती ठगिया वैश्ना उभेश में। बिना बुला ये बोले जेशी क्रिश्ना जेशी क्रिश्ना के तो फिर तो डोले एव कैंक बने वुशी तो एवा घणे वच्चा सुर गरी जाता होई। पन भगवान अंतर यामी छे। एतले आ वच्चोनी वच्चे वाच्चराहोनी वच्चे एमना दोश रूप ए वच्चने जोएली दो। सुबोधनी जीमा कहे छे के यमना काठे आईवो छे एतले एनी मुक्ती थास। अहीं जेम में पेला पन गणिवार कहिऊ के एज आपणा प्रभुनी विलक्षन ता छे के जे अपकार करवा आईवो छे एना उपर पन उपकार कहिरो छे। एने पन सुन्दर गती दिदी छे। कहे छे के यमना बेन छे एतले यम यातना आवे नहीं तो अहीं एना काठे आ लिलकरीने मुक्ती मड़े एमा सुँ आश्चर्ये छे। भगवाने दूर थी एने ओडखी लिदो के वाचरावनु रूप लईने आ देत्य वच्चे गुशी गियो छे। पन भगवाने जानी गिया छे एवु एने जणावाना दिदु। प्रभुये इसारा थी बल्राम जीने बल्दाव जीने बाजु मा बोलावया अने एमने एवच्च देखाड़ेओ के आशूरू छे। श्री सुबोधनी जी मा आप आग्या करे छे के आपे एनो वद करवो तो तो करी देता केम बल्दाव जीने केवानो तात पर यसू। एटले लेख माल योजनामाल आलू बट जी बतावे छे केम के बल्दाव जी वेद रूप छे एटले वेद रूप ने जणावी ने लिला करवी छे एने प्रमान रूप करवी छे। नहीं तो निंदा था यने साथे आपणे पन सांबल ये छी व्रजियात्राने लईने के भगवाने वद सासुर्णो वध कईरो एटले ग्वाल बालो ये बदाये कहिऊ के तमारे प्रायस्चित करवो पड़से। आख्याई काचे के तमारे प्रायस्चित करवू पड़ से अने प्रायस्चित रूपे आखी ब्रजनी परिक्रमा करावी तो वद्स जेवो थाईने ए गुसी गियो भगवाने उड़की लिदो बलदाव जीने कहिऊ अने इने खबर ना पड़े ए रिते रमत रमत मा खेल करता करता जेम बधा वाच्णावो साथे करे एवी रिते कोईने पकडवा दोड़े भगवान पन एने संकान आ जाई एटले एनी बाजुवारा वाच्णाने पकड़ी लिए जो हो एने संसाई थाई तो ए भागी जाई अथ्वा तो पोतानू दैत्य रूप बाहर प्रगट करी दिए के जेनाथी ग्वाल बालोंने भीती थाए एमने दुख थाए अने आप तो हरी छे बधाना दुखनू हरण करवा वारा छे त्या सुधी के आ असुरना दुखनू पन हरण करीने एने मुक्ति आपसे तो एवी रिते बेचार आजू बाजूना वाचला साथे खेल करीने अच्चानकज भगवाने जपट मारीने ए वच्छासुरना नामना दहित्य ने पकड़ी लिदो केवी रिते पैकलो तो कहे चे के एनी पूछली अने पाचलना बे पग साथे के गदा चेकली पूछली पकड़े तो पग अलावी ने भगवाननो अपराध करे तो एनी हानी थाई एटले बेई पग साथ एनी पुछडी पकडी औने एवो फेराईवो के त्याँ जेना प्राण उडी गिया फेरवी ने एने व्रक्षू पर नाइखो औने ए व्रक्षू पर थी फड़ पड़वा लागिया श्री आचारी जण कहे छे के भगवान नी एक क्रिया अनेक कार्यों सिद्ध करे छे के व्रक्षू पर सुंकाम भेईको के फड़ पड़वा ता एटले इफड़ बेधाने आरोग वाल बालोने लेवा काम आवा अने साथे साथाने मुक्ति एदई दिदी एक पंथ दोकाई कहे छे के व्रक्ष साथे अथलाई ने एना प्राण नथी गया के भूमी उपर पड़ी ने एना प्राण नथी गया पण ज्यारे भगवाने ने फेराई वो त्यारे अंत्रिक्समा जेना प्राण उडी गिया आ बधु ग्वाल बालोंने खबरना पड़ी ग्वाल बालों ये तो सिद्धु जोयू के जाडवा उपर थी फड़ साथे मोटो देईतिय पईड़ बधाने बोव आश्चर ये थीऊ का चानका देईतिय क्या थी पईड़ो एटले विचार विमर्स कईरो त्यारे खबर पड़ी बलदावजी द्वारा के भगवाने आ लिला करी त्यारे बधा वाह वाह करवा लागया के वाह प्रभुए आ असुरनू हरण करीऊ अने व्रजमा जाईने बधाने गोपियोने ग्वालोने पोतानी मातावोने आ कथा केवा लागया के आजे कनईया आए वन्मा आवा देईतियनों वद कईरो आजे वत्सासुर हतो ए वाचडावोना दोस रूप हतो एटले वाचडावोने पन भगवाने आनू वद करीने निर्दोस कईरा केमके लिलानों अनू भव करावो होई प्रभुयेतो पसु पक्सी जड चेतन दरेक ने एक क्रपा प्रसाद थी नवडावी दिदाज एटले पेला एमने निर्दोस कईरा आविरिते वच्चा सुर्णों वध करी अने ब्रजमा आप पधार्या त्यारे ये देवताओ ये पुष्प व्रस्टी करी सुबोधनीजीमा कहे छे के देवताओ ये पुष्प व्रस्टी करी स्तोत्रों नू गान करी वे थी ये प्रमाणीत थाये छे प्रभु ये आ प्रमाण लीला करी छे आमा कोई जातनू निंदित कर्म न थी त्यार बाद एक दिवस त्या यमनाना तीरे प्रभु वाच्डाओ साथे गोप बाल को साथे वाच्डाओ चरता ता अने गोप बाल को साथे आप क्रिडा करता करता ठाकी गिया त्यारे यमना जलनू बधाये पान करियो गोप बाल को ये यमना जलनू पान करियो आपे पन करियो अने कहे छे के गोप बाल को ना दोस यमना जल पान करता बकरूप थाई गया अने ए बधा दोश एकत्रित थाई ने बकासुर्णू स्वरूप धैरू ज्यारे जलनू पान करी अने बधा उबह थिया त्यारे जाने परवत उपरती पड़ेलो कोई सिखर होई एम एवडु रूप बकासुर्णू त्या पड़ेलू जोयू ए जोयने बालको बधा खुबज भैबीत थया ए बकासुरे तरत भगवानने चाचमालाईने एने ओगडी ओगाडी लिधा आ ओगाडी लिधा भगवान बकासुर्णी अंदर वई गया ए जोयने बलरामजी सहित गोपो जेटला हता ए बधा अच्चेत थेई गया मुर्चावस थेई गया एमा कहे छे के जेवी रीते प्राण वगर इंदरियो बधी अचेत थेई जाए अने एने ए स्थिती माँ पैडी रिये काई करी ना सके एवी स्थिती बलरामजी अने गोप बालकोनी थेई केमके एकलोस नहे प्रभूमा द्रड थाई गियो तो अने क्रश्णने आ दैत्य हे आखा मोडामा लैली दा एने ओगडी गयो ए जोईने आलोकोना चेतन हनाई गिव आलोकों माँ थे अने बधा जड़ जेवा थाई गिया बधाने मुर्चा आवी गि भगवानेनी चाचमाना रहा एना कंठमा स्थिती करी किमके आजे बक चे बकाशूर चे ए दंब रूप चे एनी जे बे चाचो चे ए लोभ अने असत्य चे अने ज्यां लोभ अने असत्य होई यां भगवाने स्थिती ना होई भगवान नी स्थिती क्या होई के वेद नुजियां स्थान होई वेद प्रमान होई एतले सरस्वतीना स्थान कंठ माँ आपे स्थिती कही रिए अने अंदर एटलो अगनी जेवो तेज प्रगट कही रो के बकासुर ने खुबज पीडा थावा लाएगी करी शक्किये वी होई पन एटले अहीं अगनी जेव कहिऊ क्या अगनी रूप थया एकले असहिय बढ़त्रा इने बकासुर ने थाई एना थी शू थाईऊ के इने प्रभुने पाचा बार काटी दीधा पाचा बार काटी दीधा अने पची तरत क्रोधवस थईने प्रभुने मारवाएवएव क्रोध हो इ बुद्धिने बन कर दिये श्विच्श बन थेई जाई क्रोध हो एटल आपनी बुद्धिनी श्विच बन थेई येटले कहे छे के जेवो बकासुने क्रोधाई वो येना आधिदैविक देवता तिरोहित थेई के जेने अवड़ु हर गईवु तो बुद्धी थी विच्छारे तोभे पसी एननी हामुना थवाई याँ थी भागी जवाई पन क्रोधाई वो येटले बुद्धी गई येटले प्रभू पर हुमलो करवा माटे येमनी तरफ भाईगो त्यारे जोता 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 ज भगवाने येनी बे चाचो पकड़ी ने येने बे भागमा गोप बालको ने जोता चिरी नायको येनू वध करियो आपने कहीने कह बगला भगत ये दंप चे केमके लोब आवे आपड़ामा एटले असत्य आप आप आवे पोतानू बचावोई लोब करवोई एटले खोटो बलू पड़े क्या असत्य तरत आवी जाए अने लोबने असत्य बेयावे एटले दंप तो ये लोबना कारणे आपने घणिवार बक जेवी व्रुत्ती धारण करी लेता होगे ची के ज्यां आपना सामर्थ्य ती ओच्छू आपने करिये ये आपनो लोब चे छताई वैश्णावता आकबंद निर्मा जेवी सफे दी राखिये ये आपनो असत्य अच्य अने बिजा असत्य ने कारणे दंब चे कापने खरे खर पने इतो जाने चे बदु इबद्धाना कोण केटला पाणी माचे इबद्धु जाने चे जेवी रिते दानलीला करीने भगवाने बदाना अधिकार चकासी लीधा कोण केटला पाणी माचे अने पची अधिकार प्रमाणे अने असत्यने कारने दम्भ रूप ए बकासुर्णो भगवाने आ रिते ए लोभने असत्यनी चाचोने फालीने येने बेजीरा करी ने खाने येने एवी रिते भूमी उपर राखी दिदु के विर्णी कहे छे संस्कृत मामन खबर ने थी लगबग कुष नू आसन होई ने व निराजवा माटे एवी रिते देवतावोने बेशवा लायक एवु आसन थाई किव। एवी रिते भगवाने ने मारी ने त्या भूमी उपर पटकी दिदु के भगवानने जोईने पन ए गोप सकावने बलदावजी के जे अचेत जेवा थाई गिया ता ए अत्यंत आनंद मा आईवा पन उभाना थाई सही का प्रभूतरफ जावानी सामर्थियम नामा न रही एटले प्रभूज सामे थी त्यां पधार्या अने बधाने पाचा सपर्स द्वारा सचेत कईरा आलिंग नादी करी अने बधाने आनंद प्राप्त कराईवो देवतावय पुष्पव्रष्टी करी शुबधनीजीमा कहे चे के खाली पुष्पव्रष्टी करत तो गोप बालकोने एटलू महत्मिय ना था एटले ब्राह्मनों ये वेद ना अधिदैविक स्वरूपो ये वेद गान करिऊ भगवाननी स्तुति करी अने केटला वाजि पुष्पवगाडिया एना थी गोप बालकोने महत्व थिव के आतो भारी लागे छे आपणों आरे फरे छे कानुडानू के मातम मोटू छे आपणे तो त्यारूदी आपणा जेव जह मत्ता था प्ला निवा है तो दुनिया नू छे एटले एमने महत्मियान थिव अने व वनमा आरीते बकासुर्णों वद करे ओ आ बधा उत्पात सांब्ली सांब्ली ने नंदराई जी विगेरे नी प्रभूमा एटली आसकती थाई गई के ए चिंता कईरे रागता के भगवान साथ केम का जियां आ बाड़ कोई यह डखा थाए आनिया रेज केम उपादी थाई ए सतत करता ए बधी कथाओ पूतना अत्रणावर्त जेजे भगवाने लिलाओ करी छे ए नंदराई जी बधा गोप सकाओ साथे करता रेता अने एमाज एमनो प्रभूना चरित्रना गुणगानमा समय वियत थातो एवी रिते नंदराई जी नो अने ए गोप सकाओनो पोतानामा सिद्ध कराई गोँ आरोला अमारी साथे बेठावी ने एटले याम रोश युक्त थाई ने देखा रेक जो अफाटेली नोट अना करता ना धरता होई तो एटले पचियो मेंने टाड़ा पाड़ी एक बाई जे क्याई नाले नी आई याई आले नोट तो बहु स्थूल तुझे आपड़ा फाटेला भावे अलावेट बगवान अलावेट चन आईलू जाई शे महाप्रभुजीन क्रपा थे बाके आले येवा चिये नहीं पड़ा महाप्रभुजीनो जे आन बिचारन कैक तो करवू पड़सें येटला अलावेट बगवान पड़ा अलावेट अंगली दियन आपड़े पुंचो पकड़िये ये तो खोटी वाद ना पचिये आपड़ी सामर्थिये प्रमाणेनू तो आपड़े करवुज जो एतले गणी वखत तुम कवंचू सास्त्र कहे चे के सामर्थिये ती ओच्छू करवू ए चोरी ची अटलू तो माराती नहीं थाए इजे चे न इसत्तिय चे जे आपड़ाम सामर्थिये चे आपड़े करी सकीए ची चताई लोकित भवने काणे लोभने काणे प्रमादने काणे जोर सान्ति थी कई देख नहीं थाए माराती अपन्हा माते ईपडे हलवी न थि लेता आपना सुखने आपनी इंद्रिवो ना सुखने साट्यो आमाते अपने लोब्हे न थि करता क्या रहे आपने अपने जमहापर न पाटि आओए बगवान दोवेतले हम गे अतो हलला उवेतले नहीं आले भगवान ने जाने हम जा होता हो इन छेतर ता हो एवी जो अला वी ले जो इतो बिचार अला वेच्छे एने छुटको ना थी बंधा हैला आशे दामोदर लिला माँ वच्छाने बंधा हैला आशे हुँ करे बिचारा आपणा माटे आपणे लोब नथी करता आपणा माटे बद्धू आपणे करिये पन भगवान माटे भेगू करू ना ना पचे कर सूं पचे कर सूं भेगू करिये तियारे ये भेगू करी ने कोई दे काम आवे नहीं छोक्राव पची जमावत ना पाठी आवे वो तह पाँच करोड बेगा करें पच्छी आरामती आनंद करीशने सुख भोग्वीश पन पाँच करोड जेदी भेगा अब आम जानों नोलो यम दूत क्या हल पाई होए टाइम थाइगी तारो पुरो ओलो का आवू थोड़ी आले यार में अटली मेनत करी करीन पाँच करोड भेगा करें तम्मन लेवावी गया आतो आने चे आवो खेलना कराई तीक नाना आवे टाइम पुरो थाईगी यो लख कर हल फाल पले यम धूत के ना लखान हुए लखान कर वा नथोन नहीं मंने थोड़ी कलाको तो अपर यम दूत की दू कालने तन्हें अड़ी कलाक दी थी वां दोने riot Star एजे अड़्दी कल्लाक नो समय मैडो एमा याने नानी चिठी लैखी एटलो समय ने मैडो चिठी मा याने लैखु के में आखी जिनकी धसरडा करी करीने पांच करोड भेगा कैरा पण एना थी मारा वाला हुँ एक कल्लाक खरी दिना सेखु एटले कोई आ उपादिम पड़ता नहीं तो ए लोब छे ए असत्य प्रगटावे अने लोब ने असत्य भेगू था एटले दंब थाए के दंब एटले के आपणे जेवा चिये एवा ना थाईने बिजास्वर्प बधानी सामे देखाए इदंब पण भगवान ने तो आपणे हाच हाच आदेख आच आपणे के वाच तो अहीं बकासूर्णे मारी ने ए दंब नु निवारन कियो एटले तो हरिराईचरण आग्या करे चे के ना फलार्थम ना भोगार्थम ना प्रतिष्ठा प्रसिद्ध है पण दंबच चे के बदा जोईने वावा करे के हुँ अटली सेवा करूंचू प्रसिद्धी के मारी प्रतिष्ठा थाए ओहो आवे आणे अटलो मनो मोटो मनोरत कई रो एकले मारा मनोरतीना एनाउंसमेंट मोटा मोटा थाए बेनरू मोटा लागे आ करीन मनों अटलो मडी जाए एव फल आ करीन मारू स्वास्थिय सारूरिये ए भोग माटे नी इच्छा तो हरिराईचरण स्पष्ठ निशेद करेचे के न फला आर्थम न भोगा आर्थम न प्रतिष्ठा प्रसिद्ध है भगवाननू भजन कोई फलनी आसा थी कोई भोग भोगवानी आसा थी के प्रतिष्ठित्त अपड़े थाई जाए एक भगत तरीके के वहां बोव मोटा भगत चे परम भगवदी चे अटली सिवा करे चे के प्रसिद्धी माटे के नाम बदे थाई जाएको होवडो हमरत कईरो अटलू कईरो खरे खर आ बदू तो सहज माँ भगत ने प्राप्त होई पड़ेने आनी आकांक्षा ना होई क्यारे तो आ बदी आकांक्षाओ आपणामा घर करे ए लोकिक भावने कालने जिना थी ए दम्भू भो थाए अने दम्भ मां आपणे जे मूल तत्व छे एने विश्री जाए जे आपणने फलरूप मानू छे एने विश्री जाए अने आ दम्भ नी वाह आख़ी जिन्गी वेड़ फाई जाए लोक मां कर्दा आज प्रसित दिवावा थाई जाए पण परलोक तो बगडे तो अहीं आ प्रमाण प्रक्रण पूर्ण थाई छे एमा अगळ प्रभुनी क्रिडावन उवल्ण छे के ए व्रंदावन मा भगवान अनेक विद कास्ट ना माटी ना खिलो ना बनावी बनावी ने यमना नी काठे खेलता बधा गोप गवालों साथे एवी विविद विविद क्रिडावों करता हंस साथे हंस जेवी कला कृती करता मोर होई तो मोर बनी जाता देटकावों साथे बधा गोप बालकों साथे वा आवाज काडता नेनी साथे कूदता जलासयों मा अनेक विद जल क्रिडा करता एवी गोप बालकों साथे अनेक विद क्रिडा करीने नंदराईजी गोप बालकोंनों निरोध पोतानामा सिद्ध करावियो एमनों प्रेम द्रड करता अहीं प्रमाण प्रक्रण पुरू थाए छे एप प्रमाण प्रक्रण माजे एस्वर्य विर्य यश श्री ग्यान वैराग्य अने स्वरूप थी धर्मी स्वरूप आ साथ अद्धियाई आपने जोया भागवज जीना आरी ते किटला थिया अग्या कहाई नेम थियो कि यार आओ पूछो मा बोलो इत बोलो हम बड़ावे दिवा टेस्ट क्या थी चालू कर दिया उपादी थे जाए वरी काल माराज पेपर मोकला उसे कालो वरी ने मोकलो तो चारत द्याई जन्मप्रक्रर्मा जिमा 14 विवरुपे लीला केरि वासुदेव प्रत्यूमन संकर्षन अनिरुद एर दिते चारत विवरुथी आप पधार्या चे यनी साथे पधार्या चे केमके आबदा कार्यो ए विवरुष पासे करावा चे किम के पुर्णपुर्शों तो आनंद मात्र करपाद मुखो दरादी ए आनंद नू स्वरूप छे अने ए आनंद नीज लीला करे आब दे लीला व्यूह द्वारा करावे जे मोटो मानास होए ए नाना ना काम पोते ना करे जे मोलूगे न कि चीटियों को मसलने के लिए हाथियों को बेजने की जरूरत नहीं है इतले प्रलाई रूप निरोध आचारी चर्ण नथी मानता कि तो भगवान यहां बेठाए करिया के आयां आवा माटे तो काईक इंपोर्टेंट काम हूँ जो है तो जी पोते पधार है बाके यहां बदो दोस्त देतियों ने मारवाने राजावों ने मारवाने यह बगवान ना करे यहना माटे तो बद्वा आखो स्ठाफ भूज तैयार जी जे वीरिते आचारी चर्ण साथे वाद करवा आउता ने बार थी केटला उपड़ी जाता उल्ला संभू जी बार ब तो ए प्रभूतो आनन्द मात्र करे चे चतुर वियू साथे एटले पदार चे आत्मन सह सक्ति भी बदी सक्तियों साथे आप पदाईरा पिक्निक मां मूड मां चे आनन्द मां चे आजो आपने यी विरुद्धर्मा श्रीता अन्स होवाने काने आपड़ा में जोई सक्कि एसी ओफिस में बेठे हैं मस्त चिल्ड एसी चालू है कहीं तो म्यूजिक ब्यूजिक भी बैचते होंगा पर काम कर रहे हैं पहाण की चड़ाई कर रहे हैं पसी नार हो हैं मेनत कर रहे हैं पर पिक्निक पे एसी ओपिसमा बेठा चिये पन काम करिये ची अने पहाण उपर फरवा जाये ची शरीर ने कस्ट थाये चे पसी ना आवे ची पन पिक्निक माची त्यारे पिक्निक नो मोडी चे अनन्द माची तो ए अंतकरणनों विशही छे देहनों विशही नती ने अहीं तो आ प्रभू एवा क्रपाड़ू छे के अंदर अज नहीं पन अंदर बाहार सर्वतरप्ती भक्त ने ए रस्ती प्लावित करी दिये छे छलकावी दिये छे के बद्धी एकादस इंद्रियों सहीत अंदर बाहार थी भगवदनू भूतियेने सतत थयारागे तो आ सात अध्याई मां प्रमाण लीला कही छे जे तामस प्रमाण प्रक्रण छे ए आ सात अध्याईनू आपणे पून करियू बार तेर अने जवद भागवद जी मां जे अध्याई हो छे ए प्रक्षिप्त कही आछे टिका करी छे केमके भगवद कथा चे पद्मपुराणादी मायनो उल्लेक छे एटले संक्षिप्त टिका करी छे पन कहुँ छे के प्रक्षिप्त तेटला माटे छे प्रक्षिप तेटले के आ सारस्वत कल्पनी कथा न थी केम के जियां छेलो अध्याई तामस प्रमाण प्रक्रण नो पुरो थाई छे त्यां सुक देवजी कहे छे का हवे प्रभु पोगंडर लिलामा प्रवेस करे छे कुमार लिला ने आपे व्रजमा त्यागी दी दी पची फरी आया कुमार लिला नुवर्णेंज अने त्रिजा अध्याईना अंते फरी एज स्लोक पाचो अहीं मुक्यलो जे एटले कोई आधुनिक विद्वाने क्रश्न कथा ने आमा स्थान देवा माटे आ त्रण अध्यायो आमा एड कही राचे पाचलती एवो मत श्रियाचारी चलननों छे पन भगवत कथा चे एटले संक्षिप्त टीका एना उपर करी चे एत्रण अध्याय अघाषूर्णों वद ब्रह्मा जी जे वत्सोंने वाचडावोंने लई गोप बालकोंने ओने ब्रह्मा जी निस्तूती आ त्रण अध्यायो एप्रक्शिप्त कह्या कै ये सारस्वत कल्पना नथी कोई बिजा कल्पनी आ कताझ अने अहीं बकासुर मा पन एवी कथा आप सुबोधनीजी मा कहे छे के एवी एवो प्रसंग पन सांबलवा मा आवे छे के महादेव जीनू वर्दान बकासुर ने प्राप्त हतु के तने एज मारी सक्षे जे तारी अंदर थी बाहर में कड़े एटले आचारे चन कहे छे के कदाच आ कथा सत्य पन होई तो आ कलपनी न थी बिजा कलपनी छे केमके जो अंदर थी बाहर पदारी ने ए महादेव जीनू वर साचु करवू होई तो प्रभू कंठ सुधी ना बिराजे पन उदर मा प्रवेश करे पन आप कंठ सुधी ज बिराई जाचे तो आविरिते आप प्रमाल प्रक्रण तामस प्रक्रण वुप प्रक्रण अहीं समाप्त थाई छे पछी त्रण प्रक्षिप्त अध्याई के जेने कवतुक लीला श्री आचारिचन कहे छे ए चालू थाई छे ए प्रक्षिप्त अध्याई मा बिजीवात ए पण आप आग्या करे छे के केम के अहीं सारस्वत कल्प मा तो भूमी जे अती जो यादोई तो पेला बिजात दिवसनु के प्रत्वी गोरूप धारण करीने ब्रह्मा जीने लईने शिर सागर्गे ब्रह्मा जी ये समाधी लगाईविन प्रभुय आग्या करी के ब्रह्मा जीज विन्ती करवा जावावारा अता ने आवी समाधी लगाईडी तो येमने विश्माई ना थाए केम के एमने ख्याल होए के प्रागेटिये थावानूट छे तो प्रभुनु ए स्वर्य जोईने एमने विश्मई ना थाए ज्यारे अहीं एक कथा छे एतले आ प्रक्षिप्त गणवा पड़े का आ कोई बिजा कल्पनी कथा होई सके जे मत्यारे कल्प मां गणाईने कन्फ्य था तो वह कल्प एटले